अब आईगी जिम्वावे की शामत एक एक भारतिये खिलाडी करेगा धमाल मैच विनर से भरी हुई है टीम इंडिया टीम इंडिया जिम्वावे के खिलाब पहला वंडे मैच के लेगी इस वन डे मैच को जीत कर टीम इंडिया सीरीज की शुरुआ जीत से करना चाहेगी क्योंकि टीम इंडिया ने अभी अभी वेस्ट इंडियस को उसके घर में जाकर रौंदा है तो अब बारी जिम्वावे की है लेकिन जिम्वावे की टीम को क्या हलके में लेना चाहिए क्योंकि उन्होंने अभी हाली में बांगलादेश को अपने गर में सीरीज हराई है तो क्या भारते टीम जिम्वावे के सामने थोड़ा कमजोर पड़ सकती है तो इसका जवाब होगा नहीं क्योंकि भारते टीम के पास तीन ऐसे खिलाडी है जो अकेले दम पर मैच जिताने का माददा रखते हैं इन तीन भारते खिलाडियों में इतनी ताकत है जो अकेले टीम इंडिया की बेड़ा पार लगा सकते है जिया दोस्तो टीम इंडिया के इस ODI टीम में सबसे अनुभवी खिलाडी शिखरदवन है वो शिखरदवन जिनके नाम वंडे क्रिकेट में 6000 से उपर रण है और इस खिलाडी के पास काबिलियत है कि अकेले दम पर टीम इंडिया को मैच जिता सकता है शिखरदवन अब भारत के लिए T20 और टेस्ट टीम में रज़र नहीं आते हैं वो भारत के लिए सिर्फ वंडे क्रिकेट ही खेलते हैं ऐसे में उनके लिए ये सिचुएशन बड़ी इंपोर्टेंट होगी कि वो टीम के लिए रन बनाए क्योंकि अगर वो एक फॉर्मेट में खेल कर भी रन नहीं बनाएंगे तो आगे उनकी जगा मुश्किल होती चली जाएगी लेकिन शिखरदवन जिस तरह के खिलाडी है ये चीज़ वो कभी नहीं चाहेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो रन बनाएंगे तो ही आगे वो अगले साल होने वाले वंडे वर्ल्ड कप में खेल पाएंगे केल राहूल तीम इंडिया के दूसरे खिलाडी केल राहूल है जो अकेले बम पर मैच जिटाने का माद़ा रखते हैं भले ही केल राहूल इंजिरी के बाद वापस आ रहे हैं और वापसी करना आसान नहीं होता लेकिन K.L. राहूल के पास वो काबिलियत है जो मैच में अकेले फिनिस्ष करने का दम रखते हैं K.L. राहूल ने कई बार अपने दम पर अकेले मैच जिताये हैं और वो आने वाले समय में मैच फिनिश कर चुके हैं तो केल राहूल दोस्तों जिम्वावे के खिलाफ इस मकाबले में टीम इंडिया के सबसे बड़े मैच विनर बन सकते हैं दीपक हुड़ा दीपक हुड़ा वो खिलाडी है जिन्होंने अपने दम पर टीम इंडिया को आइरलेंड में टीटवेंटी मैच जिताया था टीटवेंटी में उन्होंने आइरलेंड के खिलाफ सेंचुरी जड़ी थी और अब उनसे जिम्वावे में ये उम्मीद की जा रही है क्योंकि जिम्वावे में वो टीम इंडिया के सबसे एहम खिलाडियों में शुमार होंगे जो टीम जिताने का दम रखते हैं दीपा खुड़ा एशिया कब भी खिल ले जा रहे है ऐसे में उनसे उम्मीद बढ़ जाती है कि वो जिम्वावे दोरे पर अच्छा प्रदर्शन करे तो दीपा खुड़ा से उम्मीद हम यही करते हैं कि वो आने वाले समय में टीम इडिया के बड़े सितारे बन कर उबरेंगे लेकिन इसके लिए उन्हें जिम्वावे में अपनी काबिलियत दिखानी होगी तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि यह तीन खिलारी भारत को अकेले में जिता सकते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर बताइए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए साथी क्रिकर सुत्रा को सबस्क्राइब कीजिए नोटिफिकेशन की घंटी बजाना बिल्कुल मत भूलेगा अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे फेस्ट पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्ट पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए